अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज जो मैं आपसे रेसिपी शेयर करूँगी वो मीठे की रेसिपी है। रमज़ान तो आलमोस्ट गुज़र चुका है, तो अब जो है ईद आने वाली है, तो ये ईद मीठी ईद कहलाती है। मीठे में तो हम कस्टर्ड बनाते ही हैं, लेकिन आज कस्टर्ड को हम यूनिक स्टाइल में बनाएंगे। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने हाफ़ लीटर जो है वो दूध लिया है, बॉयल दूध लिया है। इसको अच्छी तरह से गर्म करेंगे। दूध हमारा जब तक गर्म होता है तब तक हम कस्टर्ड का पेस्ट प्रिपेयर कर लेते हैं। इसके लिए मैंने फोर टेबल स्पून जो है वनीला फ्लेवर में कस्टर्ड के लिए है, Custard Powder लिया है। इसको जो इसमें जो दूध दूध ऐड करके इसको मिक्स करेंगे। दूध जो है वो रूम टेम्परेचर पे ही होना चाहिए, ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए। और अच्छी तरह इसको मिक्स करेंगे ताकि इसमें किसी किस्म की गुठली ना बने। अब जो हमने दूध बॉईल करने के लिए रखा था उसमें फोर टेबल स्पून जो है मैं शुगर के ऐड करूँगी। इसमें आप जो है शुगर को अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें, जितनी आपके पास क्वांटिटी में कस्टर्ड आपने बनाना है, Custard Powder है और दूध है उसके मुताबिक। तो अब जो हमने कस्टर्ड का पेस्ट बनाया था, प्रिपेयर किया था, उसको हम दूध में मिक्स करेंगे और फ्लेम को बिल्कुल मीडियम रखना है आपने और इसको हल्के हल्के से आराम आराम से हिलाना है आपने, ताकि ये साथ ना लगे और किसी किस्म की गुठली ना बने इसमें। फ्लेम को आपने मीडियम रखना है और तीन से चार मिनट में ऑलमोस्ट हमारा जो है कस्टर्ड बन के प्रिपेयर हो चुका है। कस्टर्ड बनने के बाद रूम टेम्परेचर पे हम इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे।
अब हमारा नेक्स्ट स्टेप ये है कि हम ब्रेड के चंद स्लाइसेस लेंगे। ब्रेड के जो एजेस हैं, किनारे हैं, उनको हम काट देंगे और आप चाहें तो स्क्वायर या रेक्टेंगल किसी भी शेप में इनको काट सकते हैं। मैंने इनको डिफरेंट साइज़ में मैंने काटा है इनको।
स्वीट डिश जितनी हमने बनानी है उसके मिकदार के मुताबिक ही हम ब्रेड लेंगे और ब्रेड के जो स्लाइसेस हमने काटने उतने ही लेंगे। अब हम एक पैन में ऑयल लेंगे और ब्रेड के पीसेस को हम लाइट ब्राउन कर देंगे। इस तरह से करके वन बाय वन करके हमने सब पीसेस को फ्राई करना है तवे पे। और ब्रेड के स्लाइसेस को जब भी फ्राई किया जाता है हमेशा जो है जो फ्लेम है वो मीडियम रखा जाता है। तो ब्रेड के स्लाइसेस को हम दोनों साइडों से ब्राउन कर देंगे इस तरह से करके। जो बाकी हमारे पास स्लाइसेस थे उनको भी हमने कर लिए है। तो ये इतना आपने इनको ब्राउन करना है, बहुत ज़्यादा भी इनको नहीं करना वरना ये हार्ड हो जाते हैं। तो हम ब्रेड के इन्हीं पीसेस को अब हम वन बाय वन करके सर्विंग ट्रे में रखेंगे। पहली लेयर जो होगी हमारी वो ब्रेड की होगी, फिर उसके बाद हम इसके ऊपर दूसरी लेयर जो है ना वो कस्टर्ड की डालेंगे।
इसके लिए कस्टर्ड जो है, जो आप बनाएंगे बहुत ज़्यादा पतला या बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए। अब हम एक और जो है, जो तीसरी लेयर लगाएंगे वो भी ब्रेड की लगाएंगे। तो अब हम इसी तरह से हम इसी को रिपीट करेंगे। इस ब्रेड के ऊपर कस्टर्ड डालेंगे, उसके ऊपर चौथी लेयर जो हमारी होगी वो कस्टर्ड की होगी। तो ये रेसिपी इंतहाई मज़ेदार किस्म की रेसिपी बनी है। तो इसको लाज़मी आपने ईद पे ट्राई करना है और बताना है कि कैसी बनी है आपकी ये। और इस डिश की एक ख़ासियत ये भी है कि ये ऑलमोस्ट ये सब घरों में ये सारी चीज़ें अवेलेबल होती हैं। ये हमारे बजट के मुताबिक ही की डिश है, तो इसको लाज़मी आप सब ट्राई कीजिएगा। जो आपके पास घर में मेवे अवेलेबल होंगे आप उनको इनके ऊपर डाल दें डेकोरेशन के लिए। मैंने इनके ऊपर नारियल, किशमिश और जो पिसा हुआ नारियल होता है वो मैंने वो नारियल का पाउडर डाला है। तो तो Bread Custard हमारा बन के बिल्कुल तैयार है। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं कि आपको आज की वीडियो कैसी लगी है। Thanks for watching.